Hello everyone, welcome back to our YouTube channel EDUCATIONAL BOOK CENTER. Last video में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन हुआ था बिजनेस एनवायरनमेंट के बारे में, अब हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। आज हम डिस्कस करेंगे बिजनेस एनवायरनमेंट की इम्पोर्टेंस के बारे में। फर्स्ट पॉइंट है आपका identify the opportunities in getting the first mover advantage. Opportunities को आइडेंटिफाई करना और सबसे पहले उसमें सक्सेस हासिल करना, जैसा कि रिलायंस जियो ने करा था। क्या आपने कभी सोचा था कि हम वन जी बी या टू जी बी या फिर अनलिमिटेड डेटा एक ही दिन में यूज़ करेंगे? क्या हम पहले इसे इस तरीके से यूज़ करते थे? नहीं, पहले तो हम एक महीने में यूज़ करते थे। पर जियो ने क्या किया, आपको फ्री में डेटा दिया जिससे कि आपको आदत हो गई और उनकी जो स्ट्रैटेजी थी वो हो गई successful. So this is first mover advantage. Second is identify the threats and early warning signals. Market जो है बस आपको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं देती है, आपका प्लान सक्सेस हो सकता है, सक्सेसफुल हो सकता है, या फिर अगर आप इस पे ध्यान सही से नहीं देते हैं तो ये फेलियर में भी कन्वर्ट हो सकता है। रिस्क आपको लेना होता है, चैलेंजेस जो है वो आपको हर एक फेज़ में फेस करने पड़ते हैं। तो यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि कौन से हमारे वार्निंग सिग्नल्स हैं। थर्ड पॉइंट है आपका कोपिंग विद रैपिड चेंजेस। आपने एक वर्ड सुना होगा, अपडेट। फ़ोन्स में ये नोटिफिकेशन आता है ना, अगर आप अपने फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं करते तो क्या होता है, आपका जो फ़ोन है उसकी जो वर्किंग है वो स्लो हो जाती है। ऐसे ही जो सिचुएशंस हैं आपको उनके हिसाब से उन्हें डील करना पड़ता है। अगर आपने अपने पुराने तरीके नहीं छोड़े तो क्या होगा, आप अपडेट नहीं हो पाएंगे, आप अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग एडजस्ट नहीं कर पाएंगे और आपको अपना जो बिजनेस है वो बंद करना पड़ जाएगा। फोर्थ पॉइंट है आपका टैपिंग यूजफुल रिसोर्सेज। रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी होना और कौन से रिसोर्सेज यूज़ करना है जिससे आपको फ़ायदा हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आपको इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा सोचना पड़ेगा कि आपको कौन से रिसोर्सेज आपके लिए यूज़फुल है आपके बिजनेस को सक्सेसफुल बनाने के लिए।
नेक्स्ट पॉइंट है आपका helps in planning and policy formulation. जब हम एनवायरनमेंट के बारे में जान लेते हैं तब हमें ये भी पता चल जाता है कि कौन से ऐसे प्लान्स हैं जिसमें हमें थोड़ा बहुत चेंजेस की ज़रूरत है। Last is helps in improving the performance. जैसे कि अपडेटेड रहना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होता है कि आप एक्सपीरियंस होल्डर बन जाते हैं, आपको ये समझ में आने लगता है कि हम कहाँ गलत थे, और जब आपको ये पता चल जाएगा कि आप कहाँ गलत थे तो आपकी जो परफॉर्मेंस है आप उस परफॉर्मेंस को सही करने में एफर्ट्स सही लगाएँगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ एनवायरनमेंट की, जिसमें तीन ब्रॉड कैटेगरीज में बेसिकली डिवाइड किया है, इंटरनल एनवायरनमेंट, मैक्रो एनवायरनमेंट और माइक्रो एनवायरनमेंट। इसको अभी हम आगे डिस्कस करते हैं। जैसा कि आपने सबसे पहला देखा था इंटरनल एनवायरनमेंट, तो इसके भी ब्रॉड टाइप्स में हम इसको डिवाइड करते हैं, इंटरनल में और एक्सटर्नल में। जैसे वर्ड से समझ में आ रहा है इंटरनल और एक्सटर्नल, तो इंटरनल क्या है, जो आपके बिजनेस फर्म के विद इन एग्जिस्ट करता है, और एक्सटर्नल जो आउटसाइड है, आपकी जो एंटरप्राइज है उसके आउटसाइड जितने भी फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं वो आपके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आ जाएँगे। अब ये जो इंटरनल फैक्टर्स हैं आपके, इन्हें तो आप कंट्रोल करके रख सकते हैं क्योंकि ये विद इन द बिजनेस हैं, पर जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं आपके वो अनकंट्रोलेबल होते हैं। अभी हम आगे एग्जाम्पल्स के साथ भी डिस्कस करेंगे। लास्ट पॉइंट है कि ये जो इंटरनल एनवायरनमेंट है ये आपको क्या प्रोवाइड करवाता है भाई, स्ट्रेंथ और वीकनेस आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास जो ह्यूमन रिसोर्स है वो बहुत टैलेंटेड है तो ये क्या हो गया, आपकी स्ट्रेंथ बन गई, ठीक है, और ये आपको विद इन द बिजनेस है तो ये इंटरनल एनवायरनमेंट के अंडर आ गया। तो स्ट्रेंथ और वीकनेस आपकी इंटरनल एनवायरनमेंट में आ जाएगी, और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में क्या आ गया, अपॉर्चुनिटीज़ और थ्रेट्स। जैसे कि हमने इंपॉर्टेंस में डिस्कस किया था ना, बिल्कुल जो फर्स्ट वाला पॉइंट था वही इसमें आपका एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आ गया।